हाँ जी बच्चों, आज हम शुरू करते हैं एक्सरसाइज 1.2। इसका पहला क्वेश्चन है, निम्न संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त करें। इससे पहले फर्स्ट वीडियो में हम पढ़ चुके हैं अभाज्य संख्याएँ। अभाज्य संख्याएँ वो होती हैं जिनके सिर्फ दो ही गुणनखंड होते हैं, एक वो स्वयं और एक वन। तो हमें उनके बेस पर अब अपनी संख्याओं के गुणनखंड करने हैं। पहली संख्या है 140। अब 140 के गुणनखंड तो 10 और 14 भी हो सकते हैं, लेकिन ना ही तो 10 अभाज्य है और ना ही 14 अभाज्य है। तो 10 और 14, 10 का मतलब हो जाएगा 2 गुना 5 और 14 का मतलब हो जाएगा 2 गुना 7। या फिर इस तरह देख सकते हैं कि 140, पहले हम इसको 2 से करेंगे तो कितना आ जाएगा 70, फिर 2 से 35, फिर 5 से पाँच सते पैंतीस और फिर 7 से 1। तो गुणनखंड क्या होगा 140 के, 2 गुना 2 गुना 5 गुना 7। तो ये हमारा पहला पार्ट पूरा होता है। अब सेकंड पार्ट है 156। हमें 156 के भी अभाज्य गुणनखंड करने हैं। तो कैसे करेंगे इसके गुणनखंड? 156 लास्ट में 6 हैं तो ये 2 से कट सकता है, तो 2 से काटेंगे तो क्या आ जाएगा, दो सत्ते चौदह, एक बच जाएगा, दो अठे सोलह, फिर 8 है लास्ट में तो फिर 2 से कट सकता है। 2 से आप भाग देके देखोगे इसको रफ पर अलग से, तो 2 से दो तिया छः और एक बच जाएगा दो निम अठारह, फिर तीन, तीन से काटेंगे हम इसको, तीन एकम तीन और तीन तिया नौ, फिर तेरह, तेरह किसी भी संख्या से नहीं करता, तेरह अपने आप में अभाज्य है, तो तेरह से करेंगे हम, तेरह एकम तेरह। तो क्या गुणनखंड होगा एक सौ छप्पन के, दो गुना दो गुना तीन गुना तेरह, तो दो गुना दो गुना तीन गुना तेरह। ऐसे ही इसके बाद तीसरा पार्ट है थ्री एट टू फाइव, इकतीस सौ पच्चीस के हमें अभाज्य गुणनखंड करने हैं। तो कैसे देखते हैं हम, अब आखिरी में क्या है इसके पाँच, जिसकी लास्ट वाली संख्या या हम ये कहें कि जिसकी इकाई का अंक पाँच या जीरो होता है वो संख्या हमेशा पाँच से भाग दे सकते हैं उस संख्या को हम। तो हमने फिर इसको पाँच से भाग दी। अब इसको अलग से भाग दे के देखना, तो जब हम पाँच से इस संख्या को भाग देंगे तो हमारा आता है सात सौ पैंसठ, पाँच सत्ते पैंतीस, तीन बच जाएगा बत्तीस, पाँच अंक तीस, दो बच जाएगा पंजे पंजे पच्चीस। फिर आखिरी में पाँच आया है तो अब फिर दोबारा ये पाँच से कर सकता है, पाँच एकम पाँच, दो बच जाएगा छब्बीस, पाँच पंजे पच्चीस, एक बच जाएगा पाँच दिया पंद्रह।
अब ये पाँच से नहीं कटता तो हमने इसे ट्राई किया है देखकर तो तीन से काटा है तो तीन पंजे पंद्रह और तीन एकम तीन। फिर तीन से काटा है इसको तीन एकम तीन और सतारह सतारह तो इक्यावन भी होते हैं, फिर सतारह से एक सतारह भी अभाज्य संख्या है। तो इसके गुणनखंड क्या हो जाएंगे? पाँच गुना पाँच गुना तीन गुना तीन गुना सतारह। अब ऐसे ही चौथा पार्ट है फाइव जीरो जीरो फाइव। अब फिर से इसके आखिरी में क्या है? पाँच। तो किससे कट सकता है ये? पाँच से। पाँच एकम पाँच, जीरो जीरो, पाँच एकम पाँच। फिर सात से काटेंगे तो आ जाएगा वन फोर्टी थ्री। फिर आप ग्यारह से काटोगे तेरह आ जाएगा, फिर तेरह से काटोगे तो एक आ जाएगा। इस तरह से आपने इनको भाग दे के देखनी है, लेकिन जिनसे आप भाग दोगे वो सब अभाज्य संख्याएं होनी चाहिए। तो उसके फैक्टर क्या आ जाएंगे, गुणनखंड क्या आ जाएंगे इसके? पाँच गुना सात गुना ग्यारह गुना तेरह। इसी प्रकार जब हम करेंगे पांचवा पार्ट है सेवन फोर टू नाइन, तो इसके आ जाएंगे सतारह गुना उन्नीस गुना तेईस। अब क्वेश्चन नंबर दो है, क्वेश्चन नंबर दो में हमें एच सी एफ और एल सी एम निकालने हैं। आप भी छोटी कक्षाओं में पढ़े हैं, एच सी एफ निकालना हम पीछे भी पढ़ चुके हैं वन पॉइंट वन में, लेकिन वो था हमारा यूक्लिड विभाजन विधि से। अब हम करेंगे इसको अभाज्य गुणनखंड विधि से। तो एच सी एफ और एल सी एम निकालने हैं हमने संख्याओं के। तो पहला प्रश्न है हमारा कि छब्बीस और इक्यानवे, छब्बीस और इक्यानवे का हमने एच सी एफ भी निकालना है और एल सी एम भी निकालना है। अब छब्बीस, छब्बीस का कैसे करेंगे हम? पहले हम करेंगे इनके अभाज्य गुणनखंड। छब्बीस के गुणनखंड क्या होते हैं? अभाज्य गुणनखंड दो गुना तेरह, तेरह दूनी छब्बीस भी होता है। इक्यानवे के क्या होते हैं? सात गुना तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे भी होता है। और दोनों ही संख्याएं कैसी हैं यहाँ पर? अभाज्य है। अब एच सी एफ निकालने का मतलब पहले ही बताया था आपको कि एच सी एफ का मतलब क्या होता है? हाईएस्ट, सबसे ज़्यादा कॉमन फैक्टर। तो दो गुना तेरह और सात गुना तेरह में ऐसी कौन सी संख्या है जो दोनों में आ रही है? तो दोनों में संख्या कौन सी आ रही है? तेरह। तेरह छब्बीस में भी आ रहा है और तेरह जो है वो इक्यानवे में भी आ रहा है। तो तेरह इन दोनों में कॉमन है। कॉमन का मतलब साझा, जो दोनों में होता है। तो इस प्रश्न का छब्बीस सौ इक्यानवे का जो एच सी एफ है वो क्या आ जाएगा? थर्टीन, तेरह। अब हमें निकालना है इस संख्याओं का एल सी एम। अब एल सी एम निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि जो दोनों में कॉमन है वो तो हमें लिखना ही है तेरह, वो तो हमें एक ही बार लिखना है। जो संख्या दोनों संख्याओं में है वो तो हमें एक ही बार लिखनी है। इसके अलावा जो बच गई है, क्या बच गई है? दो और सात, ये भी लिख देनी है, दो और सात। तो इन तीनों गुना कर देंगे, तेरह गुना दो गुना सात, गुना करके क्या आ जाएगा इसका? एक सौ बयासी, यानी कि एलसीएम कितना आ गया इन संख्याओं का? एक सौ बयासी। अब एलसीएम छब्बीस और इक्यानवे का कितना आ गया है? एक सौ बयासी, और एचसीएफ कितना है इन दोनों का? तेरह। इससे हमारा एक नियम या एक सूत्र भी बन जाता है देखो कैसे बनता है कि हमने एच सी एफ और एल सी एम की गुना की। एच सी एफ कितना था? तेरह और एल सी एम कितना था? एक सौ बयासी। गुना करके आता है टू थ्री सिक्स सिक्स। ऐसे ही हमने जो संख्याएं दी हुई हैं छब्बीस और इक्यानवे, इनकी गुना करी है। इनकी गुना करने के बाद क्या आता है? टू थ्री सिक्स सिक्स। तो हम यहाँ से क्या देखते हैं कि एच सी एफ गुना एल सी एम किसके बराबर होता है? पहली संख्या गुना दूसरी संख्या। तो यहीं से हमारा सूत्र बन जाता है एक कि पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर होता है एच सी एफ गुना एल सी एम। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, इस फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड कई बार एक क्वेश्चन आ जाता है। अब इसका थर्ड पार्ट है कि हमें 510 और बानवे का निकालना है। सेकंड पार्ट है ये 510 और बानवे का हमने एच सी एफ भी निकालना है और एल सी एम भी निकालना है। तो फिर से हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे। अब आपको आ गए होंगे अभाज्य गुणनखंड करने। तो हम 510 के जो अभाज्य गुणनखंड करेंगे वो आ जाएंगे हमारे दो, तीन, पाँच और सतारह। मैंने किया भी है इसको। 510, 510 के बाद लास्ट में जीरो आया हुआ है तो ये पाँच से कट सकता है, तो पाँच ही कम पाँच पूरा पूरा चल जाता है। ऊपर से उतारेंगे हम एक तो ना जाने की जीरो, फिर दस, पाँच दूनी दस, फिर दो से करोगे आप, दो पंजे दस, दो एकम दो, तीन से करेंगे, तीन एकम तीन, दो बच जाएगा यहाँ से इक्कीस, तीन सते इक्कीस, फिर सतारह से एक। ऐसे ही बानवे के किए हैं, दो से लास्ट में दो है सम संख्या तो दो से कट जाएगा ये, दो से कट के क्या आएगा, दो चौक आठ, दो छिक बारह, फिर दो से करेंगे तो दो दूनी चार, पूरा पूरा कट जाता है तो दो तिया छः, फिर तेईस ही हमारी अभाज्य संख्या है, किससे भी नहीं कटती है तो तेईस से करेंगे हम, तेईस एकम तेईस। तो इस प्रकार 510 के गुणनखंड क्या आ जाएंगे, दो गुना तीन गुना पाँच गुना सतारह, और बानवे क्या आ जाएंगे, दो गुना दो गुना तेईस। ओके, अब इन दोनों में कौन सी संख्या ऐसी है जो दोनों में है? एक बार जो दो है ये दोनों में है, तो हम सकल कर दिया इसको। अब दो, ये वाला दो, ये दो अकेला है, इसमें ऐसा कोई दो दो नहीं है, तेईस भी ऐसा नहीं जो इनमें है। तो इन दोनों संख्याओं का जो एच सी एफ है वो कितना आ गया है, ओनली टू। अब एल सी एम कैसे निकालेंगे? एल सी एम निकालने के लिए आपको बताया है कि जो दोनों में कॉमन है, यानी कि जो दोनों में एच सी एफ आया है वो तो हमें लेना ही लेना है। इनके अलावा जो बाकी संख्याएं बच गई हैं उनको भी लिख लेते हैं, जैसे तीन गुना पाँच गुना सतारह गुना दो गुना तेईस, तो ये आ जाएगा सारा एल सी एम। इन सब की गुना करोगे तो आ जाएगा तेईस चार सौ साठ। तो इन दोनों संख्याओं का एल सी एम हो गया है तेईस चार सौ साठ।
अब फिर से हम अपनी वेरीफाई करेंगे क्वेश्चन को कि पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, संख्याएं कौन कौन सी थी? 510 और बानवे, 510 गुना बानवे, गुना करोगे इनकी तो ये आ जाएगा छियालीस नौ सौ बीस। फिर एच सी एफ गुना एल सी एम, दो एच सी एफ था और एल सी एम कितना था? तेईस चार सौ साठ, गुना करोगे तो फिर से कितना आ गया? छियालीस नौ सौ बीस। तो फिर से हमारा प्रूव होता है कि पहली।